YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
नमस्कार, पायस आयुर्वेदा की खास पेशकश में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ कीर्ति कंसल और स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर इंद्रजीत कौर।
नमस्कार।
बहुत बहुत स्वागत है मैम आपका।
Thank you.
तो पिछले अंक में हमने बात की थी एक ऐसे एलिमेंट की जिसको ग्रहण करके आप स्वस्थ रहेंगे और काफ़ी सारी समस्याएं हैं जो वो आपकी दूर हो जाएंगी। तो वो एलिमेंट इतना ज़्यादा ज़रूरी है, इतना ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि आज के अंक में भी हम उसी एलिमेंट के बारे में बात करेंगे। तो कल हमने बात की थी पायस एलिमेंट के बारे में और आज पायस एलिमेंट के बारे में हम विस्तार से मैम से जानकारी लेंगे। जी मैम।
यस, हम लोग कल बात कर रहे थे पायस एलिमेंट्स के बारे में।
जी।
पायस एलिमेंट्स नाम इसीलिए रखा है क्योंकि uh, ये आपको स्वस्थ प्रदान करते हैं। अगर जो हेल्दी लोग हैं वो हमेशा हेल्दी रह सकते हैं और अगर कोई घर में बीमार है तो वो भी बहुत जल्दी स्वस्थ हो सकते हैं, क्योंकि ये आपके घर की सारी नेगेटिविटी, जितनी भी नकारात्मक ऊर्जा हम लोग बोलते हैं, उन सबको ख़त्म करने का एक काम करते हैं।
जी।
और इसमें जो मेडिसिन्स हैं वो उसके जो फ्यूम्स होते हैं, जो उसका धुआं निकलता है, वो हम लोग जैसे जब इनहेल करते हैं तो वो आपके पूरे सिस्टम में वो अरोमा थेरेपी पे वर्क करता है। जैसे खुशबू हम लोग कोई चीज़ की लेते हैं, अरोमा खुशबू हो देती है, तो वो जैसे हमारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम पे इफेक्ट करती है।
जी।
और जब हम लोग इसको इनहेल करते हैं तो वो हमारी जितनी भी हमारी नर्व्स हैं या हमारा जितना भी ब्रेन के जो पार्ट्स हैं उनको नरिश करने का काम करते हैं।
जी।
सो उससे हम लोग हेल्दी रह सकते हैं।
जी।
अच्छा, ये जो, जो एक इमेज आ रही है, ये आ, ये भोपाल गैस ट्रेजेडी कांड एक हुआ था हमारे, तो उसकी ये इमेज मैंने ली है because उस, उस टाइम the Hindu newspaper में uh, इस पे आर्टिकल आया था कि उस टाइम दो लोगों का उसमें नाम मेंशन्ड है। आप लोग नेट पे भी चेक कर सकते हैं कि दो लोग उस, उस एनवायरनमेंट में सिर्फ दो लोग बचे थे जो अपने घर में डेली हवन करते थे।
जी।
So that is you know इतनी ट्रेजेडी होने के बाद भी ये एक मेंशन आना that is something important है ना, कि इतना इसमें इतना बल है और इतना इसका इफेक्ट है कि आपके घर की इवन के रेडिएशंस ने भी वहाँ पे इफेक्ट नहीं किया। और एक चीज़ मैं यहाँ बताना चाहूँगी कि नासा में भी जितने जहाँ पे प्रयोग होते हैं तो वहाँ पे भी हम लोग ये पंचगव्या जितने भी हम लोग हैं, पंचगव्या का वहाँ पे उन्होंने लेप किया हुआ है जहाँ पे बहुत ज़्यादा रेडिएशन आती हैं।
जी। जी।
तो ये
अ, मैम आप बात कर रहे हैं पंचगव्या की, तो क्या हमारे दर्शकों को बता सकते हैं कि ये पंचगव्या क्या है?
पंचगव्या गाय की पाँचों चीज़ें जो हम लोग यूज़ में लाते हैं उनको पंचगव्या बोलते हैं।
जी।
आजकल आज की डेट में बहुत सारी मेडिसिन भी हम लोग इस पे बना रहे हैं, जैसे एंटी कैंसरस जो है वो मेनली पंचगव्या से हम लोग मेडिसिन बना रहे हैं।
जी।
और एक मेरा प्रोडक्ट भी है जिसको हम लोग यूज़ करवाते हैं सो that आपकी बॉडी मेनली एल्कलाइन रहती है। आ, हम लोग फिर दूसरी तरफ चले जाएंगे अगर मैं उसमें आ जाऊंगी पंचगव्या, तो पंचगव्या मेनली जो गोमू गोमूत्र और गोबर है, गोदधी है, दही जिसको हम लोग बोलते हैं, दूध है और घी है, इन पांचों चीज़ों का मिश्रण मेरे इसमें पंचगव्य इसमें भी है पायस एलिमेंट्स में, क्योंकि वो इतने पॉजिटिव होते हैं कि अगर हम लोग उनको घर में यूज़ करते हैं तो वो आपके घर की हर चीज़ नेगेटिविटी को दूर कर देते हैं।
जी। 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 जी।
और यहाँ पे मैं ये भी बताती हूँ लोगों को कि आप घर में चाहे हफ्ते में एक बार एक एक ढक्कन ही गोमूत्र चाहे यूज़ करें, घर में ज़रूर यूज़ करें आप पोछा लगाने के लिए, तो वो भी आपके घर के कितने बैक्टीरिया और वायरस वो सारे क्लीन करने का काम करते हैं।
जी। और वैसे भी हिंदू धर्म में गौमूत्र को बेहद ही पवित्र भी माना गया है। और इसी के साथ एक ज़रूरी सूचना हमारे दर्शकों के लिए ये है कि फो टीवी स्क्रीन पर लगातार हमारे फ़ोन नंबर दिखाए जा रहे हैं, उस पर कॉल कीजिए और अपनी समस्या हमारी आयुर्वेदा एक्सपर्ट के सामने रखिए और उनका समाधान लीजिए।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो हम बात कर रहे थे पंचगव्या की, जो कि आपने अपने पायस एलिमेंट में इस्तेमाल किए हैं।
पंचगव्या की इस्तेमाल करे हैं। और पंचगव्या के अलावा इसमें मैंने इसको थोड़ा सा एस्ट्रोलॉजी से जोड़ा है, जैसे कि कल भी हम मेंशन कर रहे थे कि हमारे ट्वेंटी सेवन नक्षत्र होते हैं।
जी। हम्म।
कोई भी प्राणी जब उसका जन्म होता है तो अलग अलग नक्षत्र में उनका जन्म होता है, तो उस हिसाब से इसमें ट्वेंटी सेवन नक्षत्र मैंने सारे यूज़ करे सो that घर के जितने भी मेंबर्स हैं उनके अलग अलग नक्षत्र भी हैं तो वो सारे कवर हो, हो सके।
हम्म। हम्म। हम्म।
और नाइन प्लैनेट्स हैं, नाइन प्लैनेट्स के प्रतिनिधि द्रव्य मैंने इसमें यूज़ करे हैं, मेडिसिन द्रव्य से मैं मेडिसिन लूँगी, हर्बल मेडिसिन जो उस प्रोडक्ट के लिए हम लोग जो प्लैनेट को शमन करने के लिए अगर किसी का प्रकोप है तो।
हम्म।
अ,
और इसी के साथ हमारे पहले कॉलर अजय मंडी से जुड़ गए हैं। अजय, अपनी समस्या रखिए।
हेलो मैम नमस्कार।
नमस्कार जी।
मैम मैं ना ये जो आपका प्रोग्राम चल रहा है तो मैम मैंने एक चीज़ पूछनी है कि मेरा ना नाक जो है एक साइड का ना बंद रहता है।
अच्छा जी।
हाँ और एक साइड एक साइड जो है ज़्यादा ब्लो ब्लो कर रहा है और एक साइड बिल्कुल ना थोड़ा जैसे काम नहीं कर रहा है जैसे।
ओ, तो आप
तो ये बहुत बहुत दिन से तो मैम कम से कम तीन चार महीने हो गए तो मैं टैबलेट भी ले रहा हूँ भाप भी ले रहा हूँ लेकिन कुछ हो ही नहीं रहा है।
तो आपने ईएनटी में चेक करवाया, आपकी बोन तो नहीं एनलार्ज हो चुकी कि वो कहीं ब्लॉक हो गई है, या फिर वहाँ पे नाक में मस्से भी बन जाते हैं जिसको हम लोग पॉलिप्स बोलते हैं, तो ऐसा तो नहीं कुछ है?
मैडम जी वो तो चेक करवाया था तो वो बोल रहे हैं कुछ इन्फेक्शन है तो धीरे धीरे ठीक हो जाएगा वो तो।
अच्छा, मतलब कहीं ऐसी ब्लॉकेज तो नहीं है ना?
लेकिन अभी कुछ नहीं मैम एक्सरे तो लिया था उसमें तो कोई कुछ ऐसा आया नहीं है बोलता कुछ छोटा सा इन्फेक्शन है। वो दवाई भी नाक में एक नोजल सी दी हुई है नोजल डालने को पता नहीं अब मैम वो हो ही नहीं रहा है ठीक।
ओके ठीक है, आप ना नेज़ल ड्रॉप जो आपको उन्होंने दिए हैं वो चेंज करो। एक हमारा आता है षड बिंदु तेल आता है, आपको पतंजलि का मिल जाएगा मंडी में भी।
हाँ जी।
तो षड बिंदु तेल आप नाक में डालना शुरू करो, हल्का सा गर्म करके, ल्यूक वार्म करके आप उसको डालेंगे।
अच्छा जी। क्या नाम मैम मैम क्या नाम है? सरबिंदु देव
षड बिंदु तेल, षड षड बिंदु तेल,
सर। अच्छा ये कहाँ मिलेगा मैम?
ये पतंजलि के उसमें मिल जाएगा आपको।
कहीं भी? अच्छा जी।
तो आप ये यूज़ करिए, नाक में डालना शुरू करें आप, इससे आपकी कोई भी रीज़न होगा ब्लॉकेज का वो खुल जाएगी।
ठीक है मैम thank you.
ठीक है, ओके।
बहुत-बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो आपने इसका समाधान भी बताया कि किस तरह से अगर नाक की समस्याओं को दूर करना हो, तो क्या ये जो पायस एलिमेंट है, क्या ये भी इसके लिए कारगर साबित हो सकती है?
ये तो है कि ये आप आपकी कोई भी प्रॉब्लम है, पहली बात तो होने ही नहीं देगा।
जी। जी।
यही मैं बोलती हूँ कि मतलब आपकी हॉस्पिटल में विजिट जो है वो 50% कम हो जाएगी, that is for sure and I can give that in return.
हम्म। hmm.
मैं अपने पेशेंट्स को जब ट्रीट करना शुरू करती हूँ तो सबसे पहले मैं यहीं से शुरू करती हूँ कि पहले तो आप अपना एनवायरनमेंट क्लीन करो, जब तक वो चीज़ें नहीं होंगी तब तक मतलब आगे दवाइयाँ भी असर नहीं करती।
हम्म। हम्म। जी।
तो हम लोग जैसे बहुत बार होता है कि क्रॉनिक जब हो जाती हैं कोई भी चीज़ें, छोटी मोटी चीज़ को तो मुझे लगता है कि बहुत ज़्यादा उसको महत्व नहीं देना चाहिए, थोड़ा सा इंसान को थोड़ा इग्नोर करना भी सीखना चाहिए।
हम्म। हम्म।
बट जब प्रॉब्लम बढ़ जाती है तो आपको उस पर हर तरीके से एफर्ट करना चाहिए।
हम्म। हम्म।
तो ये पॉजिटिविटी से शुरू होता है, जब तक आपका अपना मनोबल इतना स्ट्रांग नहीं होगा तब तक आप किसी चीज़ को रिपेल नहीं कर सकते।
हम्म। हम्म।
सो, मैं यहाँ पे ये ज़रूर बताना चाहूँगी कि मैं जब छोटे थे ना तो शुरू से ही मेरा बचपन से ही मेरा एक फोकस तो था कि मुझे डॉक्टर बनना है, पर साथ में मुझे ये भी लगता था कि मुझे ना कुछ ऐसा ज़रूर बनाना है मेडिसिन्स में कि मैं सबको हेल्प कर सकूं कि आप बीमार ही ना हो।
हम्म।
So this pious element, pious oil जो मैं मैंने पहले डिस्क्राइब किया है, और एक पायस एच एम में लेके आऊँगी जो आपके घर की कितनी भी नेगेटिविटी है वो सब उसको ठीक करता है। तो ये मेरा एक जो प्रोडक्ट है ना, वो मेरा जो सपना था उसी का मैं बोलूँगी कि उसी उसी को सकारा सकारात्मक रूप मैंने दिया है।
तो बेहद ही अच्छे विचार हैं आपके कि सभी लोग स्वस्थ रहें।
सीरियसली। एंड वो ना एक अब यहाँ पे मतलब ये एक एड भी आई थी उसकी, हॉर्लिक्स की एड थी जहाँ पे जहाँ पे उसकी मदर उसको बोलती है कि कि तू बड़ा होके डॉक्टर बनेगा।
जी। जी।
वो कह रहा है मैं डॉक्टर तो बनूंगा बट मैं कुछ ऐसा भी बनाऊंगा कि लोग बीमार नहीं हो।
जी।
तो ये मेरा एक प्रोडक्ट है।
जो मैंने इसी इंटेंशन से के साथ बनाया था कि मुझे हर बंदा ट्रीट कर रहा है। आज की डेट में इतने डॉक्टर्स हैं, सब लोग ट्रीटमेंट कर रहे हैं, ट्रीटमेंट तो होगा ही है ना, बट कुछ ऐसा भी होना चाहिए कि हम लोग ऐसा एफर्ट कर सकें कि लोग बीमारी ना हो, है ना।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
So that will be more you know positive.
Hmm.
So मैंने इसीलिए अपनी जितनी आप सोचो कि मेरे इतने सालों की मेरी स्टडीज़ हैं, एस्ट्रोलॉजी की है, वास्तु की है, एरोमा थेरेपी की है, मैंने सबको कंबाइन करके, मतलब पांच थेरेपीज मैं बोलूँगी कंबाइन करके मैंने ये अपना एक प्रोडक्ट बनाया था पायस एलिमेंट्स, जिसको मैं बोलती हूँ कि हर इंसान को यूज़ करना चाहिए, सो that आपके घर में कोई भी तरीके की, मतलब मैं ये चाहती हूँ कि किसी भी तरह के आपके घर में कोई परेशानी ना रहे।
हम्म। हम्म। जी। जी।
इतनी परेशान लोग हैं ना, मतलब मैं बता नहीं सकती कि जब हमारे पास आके कोई परेशान होता है तो।
जी। जी, तो लोगों की समस्याओं को दूर करने का ये बेहद ही अच्छा आपका मैसेज है। और इसी के साथ हमारे अगले कॉलर हमारे साथ जुड़ गए हैं, दिल्ली से अकबर हैं।
सीरियसली।
अकबर, अपनी समस्या रखिए।
हेलो मैम नमस्कार।
नमस्कार।
मैम मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये जो आपके जो ये आपका प्रोडक्ट है पायोस एलिमेंट, मैम इसके लाभ क्या हैं और ये कैसे इस्तेमाल किया जाता है?
हाँ जी, हाँ जी।
मैं आपका प्रोग्राम देख रहा हूँ, मैं ये आप बता रहे हैं इसके बारे में, पर मुझे इससे लाभ जानने हैं।
ओके, इसके बेनिफिट्स तो मैंने अभी जैसे मैंने बता रही हूँ कि आपके घर में किस छोटी से छोटी इन्फेक्शन अगर किसी को भी है, आपके घर में कोई बीमार रहता है या किसी को जैसे कफ कोल्ड, अभी जैसे कॉलर आए थे, कफ कोल्ड रहता है या किसी घर में इवन के I don't want to discuss that, but इसका इतना बेनिफिट है कि घर में कई बार होता है ना छोटे छोटे मतभेद होते रहते हैं, lack of harmony is there, है ना।
मैम एक्चुअली क्या है कि मैम मेरे घर में ना मैम एक्चुअली क्या है कि मेरे घर में ना मेरे जो सिस्टर को ब्रदर को ना माइग्रेन की प्रॉब्लम है,
हाँ हाँ,
तो उनको उनके लिए क्या ये बेनिफिट है क्या मैम?
बिल्कुल, ये हर इंसान के लिए बेनिफिशियल है, बट ये जलाना थोड़ा सा ही है, उसको मेडिसिन के रूप में ही हमने यूज करना है कि आपको बस पाँच ग्राम आपने डेली उसको बर्न करना है, किसी भी पात्र में आप इसको यूज कर सकते हो।
ओके ओके
जैसे ये मैं दिखा भी रही हूँ, ऐसे भी आप यूज कर सकते हैं, या आपके पास दिया भी है इवन उसका अपना मिट्टी का, तो उसमें भी आप यूज कर सकते हो।
हम्म।
तो उसको लगा के आपने इसको,
ये मैम मिलेगा कहाँ पे मुझे मैम?
हाँ जी,
मैम कहाँ से कहाँ से परचेज करना होगा मैम ये?
ये हमारे आपके पास नंबर्स आ रहे हैं nine two one six triple seven two seven, है ना, तो यहाँ पे आप कॉल करके आप बोल सकते हो।
हाँ जी हाँ जी। हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी।
तो वहाँ पे आपको हम आपको लिख के भी देते हैं कि आपको किस टाइम पे यूज, यूज करना है, किन प्रॉब्लम्स में है। सोचो A to Z any problem you can use it. घर में कोई लोग बहुत ज़्यादा, कई बार मैंने देखा है कितने सालों से घर में प्रॉब्लम रहती है, बीमार रहते हैं लोग, तो उन उन जगह पे भी मैंने इसके बहुत आ, मतलब बेनिफिट देखे हैं। यहाँ पे इवन के हम लोग जो पॉजिटिविटी चेक करते हैं आ, घर की, तो वहाँ पे मैंने इसका साक्षात हमने एक रिकॉर्डिंग भी करी हुई है, वो कोई भी आप जाके चेक कर सकते हैं।
तो राजस्थान से अजय मोदी हमारे साथ जुड़ गए हैं। अजय, अपनी समस्या रखिए।
तो लगता है हमारा संपर्क टूट गया है। इससे पहले अकबर हमारे साथ जुड़े हुए थे और हम बात कर रहे थे कि छोटी से छोटी जितनी भी समस्याएँ हैं वो इस पायस एलिमेंट से दूर हो जाती है। कई लोगों को माइग्रेन की समस्या है तो कई लोगों को जुकाम की समस्या है, तो ये एक स्किन एलर्जीज हैं, आजकल बहुत सारी समस्याएँ हैं।
स्किन एलर्जीज हैं, स्किन एलर्जीज हैं, वो घर में डैम्पनेस के कारण आती है। यस, इवन, इवन कि आप सोचो कि ये कई बार घरों में डिसहारमनी, मतलब हस्बैंड वाइफ की नहीं बनती, पेरेंट्स की नहीं, बच्चों से नहीं बनती, तो वो भी इसलिए क्योंकि हमारे जो एनवायरनमेंट होता है ना, तनाव का माहौल बना रहता है।
जी। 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 जी बिल्कुल। तनाव का माहौल बना रहता है। जी।
तो ये जित एक तो वो जो रेडिएशंस की हम लोग बात कर रहे थे, है ना, तो घर की ये रेडिएशंस जो है उनको भी आप सोचो कि उनको भी नलीफाई करता है, उसका इफेक्ट को भी नलीफाई करता है।
हम्म।
तो कितना सिर्फ थोड़ा सा जलाना है हमने, 5 ग्राम की डेली डोज है।
जी।
सूर्य चढ़ने से पहले, सूर्य जब सूर्य सुबह जब चढ़ते हैं उससे पहले हमने करना है, और सूर्य अस्त होने के बाद, दोनों टाइम पे भी आप अगर जलाते हैं तो आप देखेंगे कि आपके विद इन 40 डेज पे, 40 डेज का पैक मैंने बनाया हुआ है, ताकि आप एक कोर्स करेंगे तो आपको पूरा बेनिफिट मिलेगा। मतलब यहाँ पे तो मैं ये बोलती हूँ कि अगर नहीं मिला तो आप मुझे, मुझे ज़रूर कॉल करें, आप ज़रूर ज़रूर बताएं।
तो मैम यहाँ पे आपने अभी जिक्र किया कि ये एक कोर्स है, तो इस कोर्स के बारे में बताइए।
कोर्स मीन्स 40 डेज हम लोग किसी भी चीज़ को मान के चलते हैं कि 40 डेज में हमें हर चीज़ का बेनिफिट ज़रूर मिलता है।
जी। जी। जी।
अगर हम किसी चीज़ को भी रिलीजियसली करें, वो चाहे आप पाठ पूजा भी देखेंगे तो 40 डेज में आपको ज़रूर इफेक्ट मिलता है।
जी।
तो मैं ये कहती हूँ कि 40 डेज आप ज़रूर चलाओ, आपको नहीं फ़र्क मिलेगा तो आप, I will be responsible for that.
तो यानी कि Full on guarantee मिल रही है। अगर 40 दिन अगर आप इस पायस एलिमेंट को इस्तेमाल करेंगे तो आपके घर की काफ़ी सारी समस्याएँ हैं जो दूर हो सकती हैं।
Yes, that is for sure. समस्या।
और इसी के साथ फिर से ये सूचना आपको दे रही हूँ कि जितने भी दर्शक ये कार्यक्रम देख रहे हैं हमारे साथ फोन लाइन से जुड़ सकते हैं। नंबर आपके टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं, अपनी समस्या रखिए हमारी आयुर्वेदा एक्सपर्ट के सामने।
और हाँ, यहाँ पे जैसे लास्ट टाइम भी मैंने बताया था कि हमारा जो ये बेसिक जो है चरक संहिता है हमारी, जहाँ से मैंने ये रेफरेंस लिया है, वहाँ पे उन्होंने देखो कितने साल पुरानी हमारी आयुर्वेद की वो है, वो है।
जी। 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 हम्म।
तो उतने साल पहले उन्होंने लिया था कि हम लोग जब अपना एनवायरनमेंट हम लोग दूषित कर देते हैं, या हम लोग हमारा जो जैसे पानी दूषित हो रहा है, हमारी भूमि दूषित हो रही है, अब देखो इतने हम लोग है ना, तो जो खाने वाला सामान है वो भी दूषित हो रहा है ना, हम खाना वगैरह, तो वहाँ पे उन्होंने कहा विकृत जल, वायु, देश, काल, टाइम, है ना।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
तो ये जब सारी चीज़ें विकृत हो जाती हैं, जब अपनी प्रकृति से अगेंस्ट हो जाती हैं, तो वहाँ पे ज-, हमारे जो हम लोग खाना खाते हैं, जो सांस लेते हैं, वो सारा दूषित हो जाता है।
हम्म।
तो वहाँ वहीं से हमने ये रेफरेंस लिया है कि उन्होंने, क्योंकि ऋषि मुनि हैं तो आपको अग-, अगर एक प्रॉब्लम देते हैं तो उसका सोल्यूशन भी उन्होंने दिया हुआ है।
हम्म।
तो वहीं से हमें ये रेफरेंस मिला है मुझे कि अगर आप घर में आपके कहीं, हाँ।
तो इसी के साथ हमारे अगले कॉलर कांगड़ा से सुरेश जुड़ गए हैं। सुरेश, अपनी समस्या रखिए।
जी नमस्कार मैम।
नमस्कार जी।
हेलो।
हाँ जी।
मैम जैसे ही मौसम चेंज होता है ना मेरे खांसी की दिक्कत आती है।
ठीक है।
तो ये खांसी हाँ जी।
और ये मैं कहूँगी कि आपकी थोड़ी सी इम्यूनिटी लो है, है ना? तो जब भी वेदर चेंज होता है तो आपको ये दिक्कत आती है, तो उसके लिए आपको एक तो अपनी इम्यूनिटी बढ़ानी पड़ेगी,
ओके।
ठीक है? और ये आप बायोस एलिमेंट्स ज़रूर यूज़ करेंगे, इससे आपके घर का जो माहौल है वो एक थोड़ा सा होता है ना कि डैम्पनेस रहती है हमारे घरों में, तब भी हमें ये जो चेंज ऑफ वेदर में हमें दिक्कत आती है।
हाँ जी हाँ जी।
तो अगर आप कुछ भी नहीं करते तो बादाम ज़रूर खाया कीजिए, दस बादाम और दो तीन काली मिर्च और दो पाँच छः किशमिश।
जी धन्यवाद।
ओके।
बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो आज का ये अंक आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण सिद्ध हो सकता है, क्योंकि आज हम ऐसे एलिमेंट की बात कर रहे हैं जिसको लेकर के आप अपनी काफ़ी सारी समस्याओं से निजात पा सकते हैं। तो हम बात कर रहे थे कि आपने कहाँ से इसकी प्रेरणा ली, इसके बारे में हम बात कर रहे थे।
हाँ, व- वहाँ पे मैं बता रही थी चरक पे हमारे वहाँ अ, चरक जो है वो मेडिसिन्स के माने गए हैं और सुश्रुत जो है he was the father of surgery.
जी। Okay.
आज की डेट में भी बहुत सारे सर्जरी इंस्टीट्यूट्स हैं जो उनका नाम सुश्रुत से रखा हुआ है because he was the father of surgery.
हम्म। हम्म। हम्म।
और जो हमारे उस टाइम पे भी सर्जरी की जाती थी, तो आज की डेट में जो डिसइंफेक्शन करते हैं बहुत सारी मेडिसिन से करते हैं, तो उस टाइम जो डिसइंफेक्शन करते थे वो मेडिसिन से करते थे।
हम्म। हम्म।
आज की डेट में जो अ, कितने केमिकल से करते हैं ना, तो उस टाइम हर्ब्स का वो धुआँ होता था, उसी से वो फ्यूमिगेशन करते थे, अपना वो डिसइंफेक्ट करते थे जहाँ पे भी उन्होंने सर्जरी करनी होती थी।
हम्म। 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 जी। हम्म। हम्म।
अभी रिसेंटली मैं एक वीडियो देख रही थी, अगर आपने भी देखी हो तो, वहाँ पे साउथ अफ्रीका की एक सर्जरी उन्होंने लाइव दिखाई है एंड वो पूरी ब्रेन की सर्जरी उन्होंने दिखाई हुई है वो, कि उसने पूरा ब्रेन खोला है और वहाँ पे भी वो जो है फ्यूमिगेशन उन्होंने उसको डिसइंफेक्ट जो किया है वो मेडिसिन से ही किया है।
हम्म। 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 हम्म।
मतलब आज की डेट में भी वहाँ सर्जरी बिना एनेस्थीसिया, बिना उसके, बट वो सिर्फ एक आप यहाँ पे हम लोग वो अ, अ, सम्मोहन जिसको बोलते हैं कि उसी से वो पेशेंट को इतना रिलैक्स कर देते हैं कि उसको फीलिंग ही नहीं आती कि मेरे साथ सर्जरी हो रही है।
हम्म।
तो ये सारी पहले अ, प्राचीन काल से सारी चलती आ रही हैं।
हम्म। हम्म।
तो वहाँ पे उस टाइम एक तो ये सर्जरीज होगी, एक उस टाइम पे जो बेबी बर्थ होता था तो उसके लिए स्पेशल वो उस टाइम पे रूम्स बनाए जाते थे, हॉस्पिटल्स तो थे नहीं, तो रूम्स बनाए जाते थे जिसको सूतिकागार कहते थे।
हम्म। हम्म। और इसी के साथ हमारे अगले कॉलर अंबाला से पवाज हमारे साथ जुड़ गए हैं। पवाज, अपनी समस्या रखिए।
फवाज, आप हमें सुन पा रहे हैं?
हाँ जी हाँ।
जी, अपनी समस्या रखिए।
मेरे को स्किन प्रॉब्लम है जी फेस पे।
स्किन फेस पे
हम्म।
अ, क्या पिंपल्स है, क्या है, कैसा है,
हेलो।
कैसी प्रॉब्लम है आपको?
फेस पे स्किन प्रॉब्लम है।
ओके, अ, तो आप ना सिर्फ दो चीज़ें कीजिए,
हाँ जी।
अ, आप हल्दी और चंदन
अच्छा जी।
उनको अ, रोज़ वाटर में मिला के उसका लेप लगाएँ।
हेलो। हल्दी और चंदन।
रोज़ वाटर में, हाँ जी,
हाँ जी।
इको बहुत आ रहा है।
फवाज, अपनी टीवी की वॉल्यूम कम कर लीजिए और इसके बाद अपनी समस्या रखिए। फवाज, क्या आप हमें सुन पा रहे हैं?
हेलो हाँ। हाँ जी हाँ।
आपके लिए सिंपल सबसे बेस्ट सोल्यूशन यही है जो आप अ, अ, सफ़ेद चंदन
अच्छा जी।
और थोड़ी सी हल्दी मिला के उसमें रोज़ वाटर मिला के उसका लेप लगाएँ, उससे आपके ब- मुझे लगता है आपकी बॉडी में गर्मी ज़्यादा है और वो आपके फेस पे आ रही है, ठीक है।
हाँ।
तो चंदन सबसे बेस्ट चीज़ होता है जो आपकी हीट को एब्जॉर्ब करता है।
हाँ जी हाँ जी हाँ।
जब आप उसको फेस पे लगाएँगे ना तो वो आपकी पूरी फेस की हीट को एब्जॉर्ब कर लेगा।
सफ़ेद
आप उसको वॉश कर देंगे दूध से, तो उससे आपकी धीरे धीरे ये स्किन प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी।
अपने एक तो चंदन हो गया जी एक हल्दी।
च- चंदन जैसे एक चम्मच आप चंदन लेते हैं तो वन वन टेंथ उसका हल्दी लेनी है आपने और उसको रोज वाटर में लेप बनाना है आपने।
तो ये देसी नुस्खे हैं जिसे अपनाकर आप अपनी स्किन को अच्छा कर सकते हैं।
व्हाट कौन से वाटर में जी?
बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। इसी के साथ हमारे अगले दर्शक हमारे साथ जुड़ गए हैं, तो अपनी समस्या रखिए। अनिल, अपनी समस्या रखिए।
हाँ मैम नमस्कार।
नमस्कार।
ये ये मैडम मेरी मिसेज को ना
हाँ।
मसूड़ों में प्रॉब्लम है।
ओके।
वो तीन महीने हो गए दो डॉक्टर को भी दिखाया तो बोलते हैं कुछ नहीं है लेकिन उसको कुछ झनझनाहट होती है मसूड़ों में वन साइड मतलब लेफ्ट साइड है।
ओके।
और हल्की हल्की सूजन है तो क्या प्रॉब्लम है वो?
और देखो उनके मसूड़ों में ना स्वेलिंग हो रही है, आप क्या करो, अ, सरसों का तेल लो आप, प्योर सरसों का तेल, उसमें थोड़ा सा सेंधा नमक और फिटकरी,
जी जी। जी। जी।
उस उसको एक लेप सा बना के ना उनके मसूड़ों पे अप्लाई करवाइए,
जी जी। जी मैम।
ठीक है। और उनको बोलो कि जितनी देर वो होल्ड कर पाए मुंह में बंद करके उसको रखेंगे।
जी जी।
इसको हम लोग बोलते हैं गंडूश धारण करना। गंडूश मतलब आपने मुंह में उसको रखना है जितनी देर आप होल्ड कर पाते हैं, और उसको मूवमेंट करते रहते हैं, उसको चलाते रहते हैं मुंह में।
जी जी
ठीक है, ये करेंगे, इससे तीन चार दिन में उनकी सारी स्वेलिंग कम हो जाएगी।
जी मैम।
उसके बाद उसको जब वो निकालेंगे तो उसके बाद गर्म पानी से भी गार्गल्स करने हैं।
जी जी मैम।
ठीक है, इससे उनकी पेन ठीक हो जाएगी।
ठीक है मैम।
ओके।
बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। और उसके बाद हमारे साथ युगलाल जुड़ गए हैं कुरुक्षेत्र से। जी अपनी समस्या रखिए। युग अपनी समस्या रखिए। तो लगता है हमारा संपर्क टूट गया है उनके साथ। तो हम बात कर रहे थे पायस एलिमेंट की और यहाँ पर छोटे से छोटे जितनी भी बीमारियाँ हैं पायस एलिमेंट उसके ऊपर काम करता है। और इसके अलावा भी अगर हम डेली इसको इस्तेमाल करना शुरू कर दें तो ये छोटी-छोटी समस्याएं जितने भी दर्शक हमारे सामने रख रहे हैं शायद वो भी खत्म हो जाएंगे।
बिल्कुल बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगी, बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। मतलब छोटी से बड़ी हर प्रॉब्लम के लिए this is the, मतलब मैं बोलूँ कि इससे बेटर मैं कुछ नहीं बना सकती थी।
जी।
मेडिसिन तो एक जगह है,
क्योंकि देखा भी ये जाता था पहले जितने भी ऋषि मुनि होते थे वो हवन करते थे और वो स्वस्थ भी रहते थे।
स्वस्थ भी रहते थे।
तो
और सोचो कि हम लोग आज की डेट में भी मंदिर, मस्जिद कहीं पे भी जाते हैं, वहाँ पे फ्यूमिगेशन होती है, वहाँ पे इतने लोग जाते हैं, वो इतने सारे हर इंसान की नेगेटिव थॉट्स, मैं बोलूँगी मंदिर मस्जिद में thanks करने हम लोग बहुत कम जाते हैं, हम लोग अपनी समस्या लेके जाते हैं।
हम्म हम्म हम्म।
और
और इसी के साथ भिवानी से उमेश कुमार हमारे दर्शक हमारे साथ जुड़ गए हैं, अपनी समस्या रखिए।
जी नमस्कार जी।
नमस्कार मैम।
हाँ मैं उनकी मिसेज़ बोल रही हूँ। मेरे ना कानों में से आवाज़ें आती हैं, डेढ़ साल हो गया परेशानी हो रखी है।
कान में आवाज़ आती है मैम?
हाँ जी हाँ जी।
हम्म, सिर दर्द तो नहीं है?
नहीं और कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये कभी तेज़ हो जाती है, कभी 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 नींद की प्रॉब्लम हो जाती है।
हम्म, नींद की प्रॉब्लम है मैम। आपको जो एक तो ब्रेन टॉनिक लेना पड़ेगा और एक आपको नाक में बादाम रोगन डालना पड़ेगा।
अच्छा।
आप बादाम रोगन डालेंगे और एक आप एक्सरसाइज करेंगे नाक को बंद करके ना, नाक को बंद करके यहाँ पे पूरे कान तक हवा भरने की कोशिश करें आप,
अच्छा। ठीक है।
ठीक है। उसको आप दिन में चार पांच बार, चार पांच बार कर लेंगे ना तो धीरे धीरे आपके कान से ये जो आवाज आती है वो बंद हो जाएगी।
ठीक है, ब्रेन टॉनिक कौन सा लेना पड़ेगा?
ब्रेन टॉनिक मैम, ये जो आपको नंबर दिख रहे हैं वहाँ पे आप ऑर्डर कर सकते हैं। प्रूडेंस नाम है मेरे एक ब्रेन टॉनिक का, उसमें कंप्लीट मेडिसिन हैं जो आपको चाहिए नींद के लिए भी और आपकी ये जो प्रॉब्लम आप बता रहे हो इसके लिए भी।
ठीक है। ठीक है।
ठीक है मैम, तो आप ये ले लें और नाक में बादाम रोगन आज से ही डालना शुरू कर देंगे आप, देखोगे चार पांच दिन में आपको काफी बेनिफिट मिल गया।
ठीक है। ठीक है जी, ओके।
ठीक,
बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। हम बात कर रहे थे पायस एलिमेंट की और आपने बताया कि इसमें पंचगव्य का इस्तेमाल किया गया है। इसके अलावा मैम इसमें और कौन-कौन से एलिमेंट्स डाले गए, कौन-कौन से इंग्रेडिएंट्स डाले गए हैं?
पंचगव्य का इसमें actually I am so excited whenever I talk about my Pious Elements.
सो, यहाँ पे मैंने ना एक चीज़ और ली है कि जितना एनवायरनमेंट में कहीं पे भी आ, आप सोचोगे कोई भी यंत्र तंत्र जो लोग करते हैं और वो हवन करते हैं तो वो किन चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं।
जी। हम्म। हम्म।
तो मैं बताऊं कि मेरे पास जैसे लोग आते हैं ना, तो छोटे-छोटे बच्चे हैं, वो कई बार बोलते हैं कि अननेसेसरी रोते रहते हैं, है ना, ये ऐसे होता रहता है, या कोई छोटी-छोटी सी प्रॉब्लम्स आती हैं बड़ों की भी, इवन के डर के उठ जाते हैं रात को, बहुत लोग ऐसे हो जाते हैं कि कोई सपना आया और डर के उठ गए।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
तो मैंने क्या किया फिर इसमें मैंने वो स्टडी करी, जैसे जो छोटे बच्चे आते थे तो मैं मदर्स को बोलती थी मेडिसिन तो ठीक है एक साइड चलती रहती है, बट कई बार रीज़न ही नहीं पता लगता ना कि बच्चे को पेट दर्द भी नहीं है, कोई ऐसी दिक्कत नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो हमारा यह आयुर्वेद में शारंगधर संहिता है, वहाँ पे मैंने ये सारी चीज़ें स्टडी करी कि वहाँ पे आप जो आ, कुछ बहुत सारी हमारी जो रक्षागण द्रव्य हैं जो प्रकृति में हमारी जो नेचर से आ, कुछ भी हम लोग सुपर नेचुरल पावर्स हम जिसको बोलते हैं, उनसे आपकी रक्षा करते हैं।
हम्म। हम्म।
तो उसमें जटामांसी आ जाती है, खस आ जाती है, सतलुभान आ जाता है, राल आ जाती है, आपके चावल आ जाते हैं, तिल आ जाते हैं।
हम्म।
तो ये सारी चीज़ें आपकी रक्षागण द्रव्य में आती हैं जो आपकी प्रकृति से आपकी रक्षा करती हैं।
तो यानी कि कितने चमत्कारी तत्व हैं जो आपने अपने पायस एलिमेंट में इस्तेमाल किए हैं, यानी कि बेहद ही लाभकारी आपके लिए सिद्ध हो सकता है।
<laughs>
और इसके बारे में अभी हम रोज बात करेंगे कुछ दिनों तक, जब तक ये सब कुछ अच्छे से लोगों के पास इसकी जानकारी नहीं चली जाती।
बिल्कुल, हाँ, हाँ।
तो आज के कार्यक्रम में बस इतना ही। नमस्कार।
Thank you.